पूजा नमस्कार। तो देखो हम लोग क्या पढ़ रहे थे, हम लोग लास्ट क्लास में किसके बारे में बात कर रहे थे हम लोग? मैम हम श्रेणी क्रम संयोजन, श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन के बारे में बात करते हैं। श्रेणी क्रम संयोजन और किसके बारे में बात करते हैं? समानांतर क्रम संयोजन के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है, इन्हीं के बारे में बात कर रहे थे। अच्छा, तो लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था भाई? लास्ट क्लास में हमने देखा था कि मैम यदि किसी प्रतिरोध का एक सिरा, मात्र एक सिरा दूसरे सिरे से जुड़ा हुआ होता है, just like R one, R two, R three, तो ये कौन सा प्रकार का संयोजन होगा? तो मैम ये श्रेणी क्रम संयोजन होगा। बोलो भाई होगा कि नहीं होगा? और मैम इसके लिए प्रिया नमस्कार, आप टाइम से हैं, बहुत अच्छी बात है। और इसके लिए हमने जो है एक क्या निकाली थी, इसके लिए हमने डेरिवेशन भी निकाली थी। इन शॉर्ट नमस्कार नमस्कार। तो देखो इसके लिए हमने एक डेरिवेशन निकाली थी जो क्या आई थी हमारे पास, आर जो कि कैपिटल है या फिर हम टोटल are कहें, आर तुल्य इक्वल्स टू हमने बोला था भाई R one plus R two plus R three, या फिर मैम जितने भी रेजिस्टेंस हो तो हम क्या लिख सकते हैं आर एन. बिल्कुल लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, बताओ भाई फटाफट से। इंसौर बिल ठीक है, चलो दिव्या, हाँ जी। अब इसके बाद में अगर मैं बात करूं हमारे समांतर क्रम संयोजन की, तो मैम इसके अंदर क्या होता है कि पहला प्रतिरोध का पहला सिरा, दूसरे प्रतिरोध का दूसरा सिरा, और मैम तीसरे प्रतिरोध का भी तीसरा पहला सिरा, मतलब जितने भी प्रतिरोध हो उन सबका पहला सिरा आपस में और आखिरी सिरा भी आपस में जुड़े हुए होते हैं। इस प्रकार के संयोजन को हम लोग क्या कहते हैं, समांतर क्रम संयोजन कहते हैं, ठीक है। ओके चलो देखो भाई फटाफट से। तो यहाँ पे हमने देखा था कि मैम जो हमारे पास प्रतिरोध आया था वो हम लोगों के पास आया था R one R two upon R one plus R two. बोलो भाई आया था कि नहीं आया था? इतना सबको समझ में आ गया था तो बोलो, फिर आगे बात करेंगे। और लास्ट क्लास में एक क्वेश्चन करवाने की कोशिश की थी और क्वेश्चन में हेलो जाट सरकार जी नमस्कार, ठीक है दिव्या ओके, और बाकी सब कहाँ है भाई फटाफट से। हंसा राधे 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 राधे, ठीक है। चलो अभी देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हो, तो ये सारी चीज समझ में आ गई तो यार थम्स अप कर दो और शेयर कर दो। कहाँ चले जाते हो पता है ना तुमको तीन बजे क्लास होती है अपनी, फिर भी नहीं आए हो हैं। रेणुका जी नमस्कार, रेणुका राठौर बिल्कुल नमस्ते बच्चे, वेरी गुड, ठीक है ओके। जीके जी नहीं आया बच्चे, आप कल की क्लास में नहीं थे शायद, ठीक है, इतना तो समझ में आ ही गया होगा। विकास जी कल नहीं थे क्लास में इसलिए मे भी हो सकता है, पर कोई बात नहीं, एक क्वेश्चन दे दी हूँ अगर सबको समझ में आ गया तो, है ना। राठौर जी ठीक है, बन्ना वेरी गुड, इंसौर ओके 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 ओके। आप देखिए भाई क्या बात कर रहे हैं यहाँ पे, इतना तो हमने समझ लिया था श्रेणी क्रम समांतर क्रम के लिए। एक छोटा सा क्वेश्चन देती हूँ और पूछती हूँ कि देखिए क्या तुम उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो। पर इसके अलावा अगर कुछ पढ़ना था तो ये भी आपको पढ़ना जरूरी है कि मैम इसके अंदर तो जो है धारा समान होगी। आप क्या बोलोगे मैम आई जो है वो क्या रहेगा, समान रहेगा। क्या समान रहेगा? आई जो है वो समान रहेगी और वी जो है वो क्या रहेगा, असमान रहेगा, असमान रहेगा। इसीलिए आपने V equals to V one plus V two किया था। और यदि यहाँ पे बात करते हैं तो आप कहोगे मैडम धारा जो होती है, electric current जो है वो क्या रहेगा, असमान रहेगा, और V जो है वो क्या रहेगा, समान रहेगा। ये जो है वो आवेश संरक्षण, आवेग संरक्षण, आवेश संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है। और ये जो है ये किसके संरक्षण पे काम करेगा मैम? ये ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पे काम करेगा। बोलो भाई, ये चीज, ये इतनी चीजें हम लोगों को इनके बारे में पढ़नी थी और ध्यान रखनी थी, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो यहीं से ही पूछे जाते हैं। रेणुका बिल्कुल तुम्हारा नाम ले लिया है, ठीक है, चलो ठीक है, इतना समझ में आ गया क्या? हाँ जी, अभी यहाँ पे पढ़ा रही हूँ, अभी यहाँ पे पढ़ा रही हूँ, ठीक है। चलो अब देखिए ये सारी चीजें हो गई। एक छोटा सा क्वेश्चन तुम्हें दे रही हूँ कि बच्चे किस किस तरीके से क्या क्या किस पैटर्न में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। राधे राधे निरंजन जी, यार फटाफट से आ जाओ यार तुम लोग, एक तो इतना इंतजार क्यों वही है, इतना इंतजार तो कोई नहीं करवाता जितना तुम लोग करवाते हो, तो फटाफट से टाइम पे आ जाया करो, है ना। अभी बोल रहे हैं देखो ये कोई परिपथ है, ये कोई परिपथ है जिसके अंदर मैं नहीं बताऊंगी कि कौन से प्रकार का संयोजन जुड़ा हुआ है। मैं बोल रही हूँ पहला प्रतिरोध जो है वो तो मैम पांच ओम का है। सुन लो भाई, मैं बोल रही हूँ मैडम आर वन और are to दे रखे हैं आप लोगों को, बैटरी भी लगी हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो है ये मान लो कि भाई पांच ओम का है, ये मान लो कि दस ओम का है, मैंने कुछ नहीं दिया है तुमको, ठीक है, कुछ नहीं दिया है। एक और बात बताती हूँ, जो वोल्ट आता है, वोल्टता है वो पांच वोल्ट पंद्रह वोल्ट की है मान लो, ठीक है। ओके ओके सुमन जी बिल्कुल सही है, ठीक है प्रिया। अच्छा अभी आंसर करना है तुम लोगों को कि मैडम क्या रहेगा। मैं पूछ रही हूँ तुमसे कि भाई एक तो तुम मुझे ना आर तुल्य बता दो, एक तो तुम मुझे क्या बता दो, आर तुल्य बता दो, और एक मुझे बता दो कि प्रत्येक प्रतिरोध में उत्पन्न धारा, ठीक है। मैं क्या बोल रही हूँ, दूसरा मुझे बता दो प्रत्येक, प्रत्येक प्रतिरोध में उत्पन्न धारा, दो चीजें बता दो भाई बस, और कुछ मत बताओ, बस ये दो चीजें बता दो आपको। आर आई वन भी बता दो मुझे और आई टू भी बता दो, बस इतना सा पूछ रही हूँ आपको। सारी चीजें मैंने यहाँ पे दे दी हैं आपको, आर वन दे दिया, are to दे दिया, वोल्ट दे दिया, अब तो कर सकते हो। राम राम कृष्णा जी, राम राम रिंकू, वेरी गुड मॉर्निंग, ठीक है यार तुम लोग टाइम पे आ तो आओ। एक तो Lalit ji very good afternoon. देखो क्या करना है, जय श्री कृष्णा अर्पित। एक बार जो लोग को, जो लोग नए हैं और जिन लोगों ने कल की क्लास नहीं देखी है ना, वो तो थोड़ा सा बैठ जाओ, क्योंकि उनको तो मैं अब समझाऊंगी, और जिन लोगों ने कल की क्लास देख ली है ना वो लोग आ जाओ, और वो लोग चुपचाप से यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व कर लो। आपसे एक तो मैम तुल्य प्रतिरोध पूछ लिया, भाई तुम्हें तुल्य प्रतिरोध आता है कि नहीं आता? मैम आता है हमको, क्योंकि ये कौन से प्रकार का संयोजन है पहले तो तुम्हें ये पता होना चाहिए। तो मैम ये कौन से प्रकार का संयोजन है हमें पता है, ये समानांतर कौन सा संयोजन है भाई, समानांतर संयोजन है। पहली चीज तो आपको ये ध्यान रखनी है। बोलो भाई रखोगे कि नहीं रखोगे? पहली चीज तो मैम हमें ये पता चल गया कि ये समानांतर संयोजन है, और समानांतर संयोजन के लिए अगर आप आर माने की तुल्य रेजिस्टेंस है ना, रेजिस्टेंस निकालने की कोशिश करते हैं, तुल्य प्रतिरोध निकालने की कोशिश करते हैं, तो जो लोग नए हैं उनको ध्यान रखना है इसका एक ही फॉर्मूला है, सिर्फ एक फॉर्मूला, और क्वेश्चन आराम से कर लो भाई। क्या हो जाएगा ma'am, R one R two upon R one plus R two. बस आपको आर वन दिया हुआ है, आपको are to दिया हुआ है, आपको आर वन सब दिया हुआ है। तो आर वन की जगह पांच गुणा दस अपॉन पांच प्लस दस equals to fifty upon fifteen equals to पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस हो गए कि नहीं हो गए। तो अब इसका जो अगर प्रतिरोध की बात करें तो क्या हो जाएगा भाई, पाँच से काट लो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच ढाई दस, तो दस बट्टे तीस तो इसका क्या आ गया भाई, तुल्य प्रतिरोध आ गया। बोलो भाई आया कि नहीं आया मैडम? दस बट्टे तीस तो इसका क्या आ गया, तुल्य प्रतिरोध आ गया। जो लोग नए हैं सिर्फ ये फॉर्मूला लगाना है R one R two. R क्या है, प्रतिरोध है, प्रतिरोधों के मान क्वेश्चन में ही दिए हैं एग्जामिनर ने। अब आपसे क्या पूछा है मैडम, ये समानांतर संयोजन है तो आप ये कह सकते हो कि मैडम धारा जो है वो परिवर्तित होगी, धारा असमान होगी। इसका मतलब ये हो गया कि मैम आर वन में अलग धारा बहेगी और are to में अलग धारा बहेगी, ठीक है। और आई के लिए फॉर्मूला क्या होता है, ओम का नियम है V equals to I R. तो अगर आई निकालना हो तुमको, अगर आई, आई मतलब धारा, और अगर धारा निकालनी हो तो we upon are करोगे कि नहीं करोगे? अरे बोलो भाई क्या करोगे, we upon are करोगे कि नहीं करोगे? तो देखो हमने क्या कर लिया मैडम, we upon are. अब तुमको क्या करना है, पहले तो I one निकाल लो भाई, I one पूछे है ना तुमसे, है ना, तो पूछे हैं तो निकाल सकते हो। मैडम हमने पहले तो क्या कर लिया, हमने I one निकाल लिया। I one करते तो we upon क्या आ जाएगा भाई, आर वन आ जाएगा। आर सबके लिए अलग हो सकता है, वी सबके लिए इक्वल रहेगा समांतर क्रम संयोजन में। बोलो भाई होगा कि नहीं होगा? अर्पित आ चुके हैं क्या? चलो ठीक है, ओके। अब देखो भाई समझो, वी कितना दे रखा है मैडम एग्जामिनर ने, पंद्रह दे रखा है। आर कितना हो जाएगा भाई बताओ फटाफट से, कितना हो जाएगा भाई? आर तो दे ही रखा है ना तुमको, आर कितना हो जाएगा फटाफट से बता दो, तुम बता सकते हो कितना हो जाएगा, फटाफट से बताओ भाई। अगर आई पूछे तो बताओ भाई फटाफट से। नमस्कार फौजी जी नमस्कार, ठीक है। तो कितना हो जाएगा भाई, आर कितना हो गया, पांच हो गया कि नहीं हो गया? बोलो भाई पांच होगा कि नहीं होगा? पंद्रह बट्टे पांच होगा कि नहीं होगा? पंद्रह बट्टे पांच करोगे तो मैडम कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा पंद्रह बट्टे पांच के? तो हमको तो नहीं आती है गणित, तुम ही बता दो। चार पॉइंट पांच। दिव्या क्या मैं सही हूँ क्या? बिल्कुल नहीं हूँ, ठीक है। दिव्या चार पॉइंट पांच दूसरे वाले का बोल रही है, पांच तीन पंद्रह, तो ये तो कितना हो गया, तीन एम्पियर की हो गई। और आई टू की बात करूं तो इसके लिए वी तो कितना हो जाएगा पंद्रह, पर आर कितना हो जाएगा मैम दस, क्योंकि मैंने are to निकालना है ना, तो कितना आ जाएगा भाई, कितना आ जाएगा, दो पॉइंट समथिंग आएगा क्या? मैं कुछ गलत तो नहीं कर रही हूँ, या एक पॉइंट समथिंग? तो वन पॉइंट कितना आ जाएगा भाई, वन पॉइंट फाइव होगा कि नहीं होगा भाई बता दो फटाफट से। पंद्रह बट्टे दस क्या हो जाएगा, पंद्रह बट्टे दस, तो मैडम एक का तो आ गया तीन एम्पियर, और दूसरे का आ गया 1.5 एम्पियर। बोलो भाई, अब अगर तुमसे पूछे कि संपूर्ण संपूर्ण या फिर मैं बोलूं आई तुल्य तुमसे पूछ ले, यदि आई तुल्य पूछ ले तो तुम कर सकते हो। आई तुल्य कितना आ जाएगा, तीन को और 1.5 को जोड़ दो। भाई मैडम इसमें तो तीन एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, इसमें 1.5 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। टोटल धारा की अगर बात की जाए तो 4.5 एम्पियर हो जाएगा। बोलो भाई होगा कि नहीं होगा, 4.5 एम्पियर की धारा। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से अगर तुमसे I one पूछे तो कर सकते हो, आई टू पूछे तो कर सकते हो, आर पूछे तो भी बता सकते हो, और टोटल आई पूछे, आई तुल्य पूछे तो भी कर सकते हो। बोलो भाई कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? नमस्कार मुकेश जाट जी। और गाइस अगर समझ में आ गया तो थम्स अप करो, जिसको नहीं आया नहीं बोलो, ताकि मैं आगे नहीं जाऊं। बताओ, और ये जो है वो कौन से संरक्षण पे काम करेगा? मैडम ये आवेश संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है, आवेश संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है। और इसमें जो है प्रतिरोध का मान क्या होता है मैम? कम होता है। बोलो होता है कि नहीं होता? क्योंकि देखो आर वन में है मैडम पांच ओम का प्रतिरोध, are to में है मैम दस ओम का प्रतिरोध, परंतु अगर आप आर तुल्य निकालने बैठो तो तीन पॉइंट समथिंग ही आएगा। तो ऐसा प्रतिरोध, ऐसा क्रम जिसके अंदर प्रतिरोध का मान, तुल्य प्रतिरोध का मान नॉर्मल अलग-अलग प्रतिरोधों के मान से कम हो जाए, उसी को ही तो समांतर क्रम संयोजन कहते हैं। और भाई शेयर करो। प्रियंका कल की क्लास ली थी क्या बच्चे? कल की क्लास ली थी क्या प्रियंका? हाँ जी, very good very good, 3.3 आएगी, बिल्कुल सही बात है बच्चे, वेरी गुड। पूजा कल की क्लास ली थी क्या? वंस अगेन विनोद जी बोल रहे हैं मैडम रिपीट कर दो। देखो सिंपल सी बात पूछे, अच्छा रिपीट नहीं करूंगी, अगला क्वेश्चन करवाती हूँ, एक क्वेश्चन और करवाती हूँ कि मैडम किस किस पैटर्न में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो तो बता दो। तो देखो मैंने कल की क्लास में श्रेणी क्रम का क्वेश्चन करवाया था, आज की क्लास में समांतर का करवा दिया। एक छोटा सा क्वेश्चन करवा देती हूँ, उससे सबको समझ में आ जाएगा। अरे आएगा डीके जी, बिल्कुल आएगा, ठीक है, मजाक नहीं कर रहे हैं, ये इसलिए पढ़ा रही हूँ, इतना डीप इसीलिए पढ़ा रही हूँ कि पटवार वाले तो डायरेक्ट ध्यान रख लें, बस दो ही ध्यान रखना है पटवार वालों को। तो क्या कि श्रेणी क्रम में तो R one R two R three हो जाता है और समांतर क्रम में R two R one upon R one R two हो जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन और करवा देती हूँ किस टाइप से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है, तो बिल्कुल फोकस के साथ कीजिएगा, जिसको नहीं आया वो भी कर लेगा। अब दूसरे टाइप का क्वेश्चन है, आपसे क्या पूछा जाएगा, सुनो भाई मैं बोल रही हूं, आपसे पूछा जाएगा, सपोज करो क्वेश्चन पूछा गया कि एक व्यक्ति के पास, एक व्यक्ति के पास दो प्रतिरोध हैं। सुनो भाई क्या बोल रहे हैं, एक व्यक्ति के पास मैं बोल रही हूँ दो प्रतिरोध हैं क्रमशः, है ना। दोनों प्रतिरोध क्या है क्रमशः बता देती हूँ कि दोनों प्रतिरोध जो है वो कौन कौन से हैं। आपको दे दिया, क्या बोल सकते हैं, आपको दे दिया मान लो कि क्रमशः पांच ओम का प्रतिरोध है एक तो, और एक कौन सा है दस ओम का प्रतिरोध है, ठीक है। ये आर वन मान लो, ये are to मान लो। अब वो क्या बोल रहे हैं सुनो, इसको बोल रहे हैं कि इसने इसे पहले तो, इसने इसने इसे पहले तो सुनो भाई क्या बोल रहे हैं, पहले तो श्रेणी क्रम में जोड़ा इस प्रतिरोध को, पहले तो किसमें जोड़ा भाई, श्रेणी क्रम में जोड़ा, वह बाद में, वह बाद में समानांतर क्रम में जोड़ दिया। किसमें जोड़ दिया, समानांतर क्रम में जोड़ दिया। तो आपसे क्या पूछेगा भाई, आपसे पूछेगा कि है ना, इस संयोजन में आपसे पूछा गया तो आपसे पूछा जाएगा बताओ भाई इनका तुल्य प्रतिरोध का अनुपात कितना होगा। क्या बोल रहे हैं, तुल्य प्रतिरोध का अनुपात, समांतर क्रम में जोड़ दिया तो तुल्य प्रतिरोध, इनके तुल्य प्रतिरोधों का अनुपात पूछा है आपसे, प्रतिरोधों का अनुपात। अब देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है, पर तुम अटक गए, बहुत सारे लोग अटक गए, इस अनुपात में अटक गए हो। मैडम पहले तो श्रेणी क्रम में जोड़ दिया, फिर समांतर क्रम में जोड़ दिया, हम तो इसकी लैंग्वेज में ही अटक गए, अब क्या करें। अरे नहीं बिल ऐसे नहीं करते। देखो मैं चाहती हूँ तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो भाई, मैं कह रही हूँ बुढ़ापे तक फिजिक्स आ जाए तुमको समझ में तो कोई गलती नहीं करेगा, सब मेरे साथ आंसर करेंगे। देखो तुमसे क्या पूछा है, तुम्हें बोला पहले तो श्रेणी क्रम, तो जो पहले होता है वो तो ऊपर आता है, तो मैं क्या लिख सकती हूँ भाई, मैं बोलूंगी तुल्य आर तुल्य, और आर तुल्य किसके लिए बोल रही हूँ मैं, मैं श्रेणी क्रम के लिए बोल रही हूँ। आर तुल्य श्रेणी क्रम अपॉन में क्या लिख सकती हूँ मैम, आर तुल्य समानांतर क्रम। बोलो भाई लिखूंगी या नहीं लिखूंगी, आपसे अनुपात पूछा है समानांतर क्रम, तो आपसे अगर अनुपात पूछा है तो जो पहले लिखा हो उसको पहले लिख दो, जो बाद में पूछा हो उसको नीचे लिख दो, जो बाद में किया उसको नीचे लिख दो, और अनुपात पूछा है तो ऑब्वियस है कि आप इसी तरह से लिखोगे। भाई श्रेणी क्रम का अनुपात तुमको पता है, श्रेणी क्रम कैसे निकलता है madam, R one R two R three ऐसे ही तो निकलेगा। और देखो आर वन इसका तो फॉर्मूला हो गया madam R one plus R two, जिसको नहीं आया था वो भी समझ लेना। समानांतर क्रम का अगर आपको प्रतिरोध निकालना है, एक ही फॉर्मूला है बच्चे, क्या हो जाएगा R one R two upon R one plus R two, बस कुछ नहीं करना, मान रख दो। आर वन कितना है पांच और साथ में क्या है दस, खत्म कहानी। इधर क्या लिखोगे, इधर लिखोगे पांच गुणा दस अपॉन क्या पांच प्लस दस, सीधी सी बात है। ये तो हो गया पंद्रह अपॉन कितना आ गया पचास, बट्टे कितना हो गया पंद्रह। अरे भाई बोलो हुआ कि नहीं हुआ, पचास बट्टे क्या हो गया पंद्रह हो गया कि नहीं हो गया, फटाफट से बता दो। अरे भाई ऐसे ही करोगे कि नहीं करोगे, या फिर ऐसे नहीं करो तो देखो अलग अलग सॉल्व कर लेना, कुछ नहीं करना, अलग अलग सॉल्व करना। श्रेणी क्रम का तो कितना आ गया ये आ गया, और पचास बट्टे पंद्रह का करोगे तो दस बट्टे तीन आएगा कि नहीं आएगा, बोलो भाई दस बट्टे तीन आएगा कि नहीं आएगा। इतना कर लिया, अब वही पचास, अब देखो क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना है यहाँ पे, सिंपल सी बात है। ये तो पंद्रह दे रखा है तो क्या हो जाएगा पंद्रह बट्टे दस, ये ऊपर चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा, पंद्रह तीन पैंतालीस, बोलो भाई जाएगा कि नहीं जाएगा। अब आंसर बता दो मुझे फटाफट से बताओ। आज मैं आ गई डॉक्टर यशु, अरे वाह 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 यशु बहुत ही बढ़िया बच्चे, वेरी गुड। ठीक है भाई कुछ नहीं करना, मुझे आंसर चाहिए। अभी देखो बहुत सारे लोग गलत करेंगे, अरे फटाफट से बताइए मैं क्या बोल रही हूँ। लेट हो सुरेश जी, ठीक है। मैंने आंसर पूछा है तुमसे। अब प्रिया बोल रही है मैडम नौ पॉइंट दो, नौ अनुपात दो। वेरी गुड डीके, बहुत बढ़िया प्रिया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आपको क्या करना है, देखो सुनो, यहाँ पे पंद्रह थी पैंतालीस बट्टे दस और ऐसे करके मैडम चार पॉइंट चार पॉइंट पांच आंसर कितने लोग निकाल रहे हैं बताओ, कितने लोग निकालेंगे? विनोद जी, सुरेश कुमार मीणा क्या बोलना चाह रहे हो मैडम प्लीज आंसर क्या हो गया आपका, सही था। मुझे बताओ क्या ये 4.5 के फेवर में कितने लोग हैं, थम्स अप करो फटाफट से बताओ। जो 4.5 के फेवर में वो थम्स अप करो, जल्दी से करो भाई, जल्दी से करो। 4.5 के फेवर में वो थम्स अप करो, अभी आएगा, अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। बताओ भाई फटाफट से। रेणुका, हंसा, राकेश, 4.5 के जो फेवर में वो थम्स अप कर दो, एक बार कर दो। डीके जी सर फेवर में, अर्पित फेवर में। और बच्चे जो भी थम्स अप करे रहा है और जो भी 4.5 के फेवर में थम्स अप कर रहा है वो सब गलत है, वो सब गलत है। क्यों गलत है मैडम? क्योंकि मैंने इसीलिए लिखा क्योंकि यहाँ पे क्या पूछा है, अनुपात पूछा है, अनुपात पूछा है आपसे, अनुपात पूछा तो अनुपात में आंसर दो ना, ज्यादा ज्यादा अपने आप को होशियार बनाने की जरूरत ही नहीं है भाई, आगे सॉल्व करने की जरूरत ही की है। बंदे ने बोला है अनुपात बताओ मेरे को, मेरे को आंसर नहीं चाहिए, उसने बोला अनुपात बताओ, तो क्या करोगे, पंद्रह अपॉन दस, ये ऊपर चला गया तो कितना आ गया, तीन, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं मैडम, हम पांच से काट लो भाई, पांच दूने दस, पांच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ बटे दो, चार पॉइंट पांच कोई नहीं लिखेगा, चार पॉइंट पांच लिखते ही तो गलती, चार पॉइंट पांच लिखते ही तो गलती हो जाएगी। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो मैडम चार पॉइंट पांच बिल्कुल नहीं लिखेंगे हम, तो नौ अनुपात दो लिखेंगे। मतलब नौ प्रतिरोध तो किसका हो गया, श्रेणी क्रम का, और तुल्य प्रतिरोध, प्रतिरोध समांतर क्रम का क्या हो गया, दो। बोलो भाई आया कि नहीं आया? Very good, very good, very good, ratio में ही होगा। वेरी गुड दिव्या, बहुत बढ़िया। मैडम मुझे पता था रेशो पूछा है। वेरी गुड विनोद, विनोद को समझ में आ गया। बाकी लोग क्या कर रहे हैं? रवीना, रवीना लेट हो गई क्या? चलो बताओ। सुरेश तुम क्या पूछ रहे थे? इंसौर बहुत बढ़िया। ललित जी नो रेशो, नो अनुपात दो कर सकते हो। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? अब बताओ कितने लोगों को नहीं आया। नहीं आएगा तो मैं एक और क्वेश्चन दे दूंगी, एक टाइप का क्वेश्चन और रह रहा है, ठीक है ना। Arpit, Suresh ji very good, Divya clear हो गया, बहुत अच्छी बात है। मैं भाग जाऊंगा क्या? क्यों क्यों भाई स्टार बॉय इतना अच्छा एक क्वेश्चन जो बहुत पूछा जाता है आज, अब अब जो है मैंने बचपन की याद दिलानी है। अरे वाह सुरेश कुमार मीणा, सुरेश जी क्या बोल रहे हैं मैडम जी, मेंस रिजल्ट डिक्लेयर हो गया।
पूछ रहे हो, बता रहे हो, क्या कर रहे हो ये तो बताओ। मैडम मेरा नाम नहीं लिया, रचना, रचना सेन, बहुत बढ़िया, चलो ठीक है, ठीक है, आ गया आ गया आ गया। अब एक क्वेश्चन और पूछ लेती हूँ भाई, आखिरी क्वेश्चन, फिर किस्सा खत्म करते हैं, फिर लट्टू बनाएंगे। क्या बनाएंगे? लट्टू बनाएंगे। क्या बनाएंगे? लट्टू, ठीक है। देखो भाई कैसे बनाएंगे लट्टू, पर उससे पहले एक क्वेश्चन दे देते तुमको छोटा सा क्वेश्चन। इस तरह से पूछा जाएगा, कुछ नहीं देंगे तुमको, कुछ नहीं देंगे तुमको, सिर्फ क्वेश्चन इस तरह से पूछ लिया जाएगा, कुछ बोलेगा ही नहीं वो। वो कहते हैं ना शब्दों की बयां, क्या पता नहीं क्या क्या बोलते रहते हैं आजकल हम भी। चलो ठीक है, देखो भाई आपको कुछ नहीं दिया है मैम, कुछ नहीं दिया आपको, बोला आर वन प्रतिरोध, आर वन are to भी छोड़ दो, इसको बोल दिया दो ओम का, ये ए और बी हो गया टर्मिनल। सपोज करो इसको आपको चार ओम दे दिया, इसको आपको चार ओम दे दिया, इसको आपको दो ओम दे दिया। आपसे पूछा है कि प्रतिरोध बता दो भाई ए और बी पे सिरों पर, ठीक है, बस कुछ नहीं दिया है, सॉल्व कर दो। ये दोनों डेली नहीं आती है क्लास में, कोई बात नहीं, ठीक है, फटाफट से बताएंगे। अरे पढ़ लो, चलो ठीक है। जेके जी, के आर झाकड़ जी बताओ, कुछ नहीं दिया है आपसे, अब आंसर पूछा है, प्रतिरोध बताना है वायर में कितना। अब जो समझदार होगा, जिसमें दिमाग होगा वो तो कर देगा, और जिसमें दिमाग नहीं है वो नहीं कर पाएगा। तो फटाफट से आंसर कर दो मैम, क्या कर सकते हैं मैडम, कैसे करेंगे, किस तरह से करेंगे। छह बोल रहे हैं मोहित गर्ग, बड़े तेज हो रहे हो हैं, बहुत बढ़िया। और जितने लोगों को नहीं समझ में आया वो यहाँ पे समझो। अब क्या करना है, अब देखो मैडम ये तो भैया ये वाला प्रतिरोध तो ये दो तो हमको समांतर क्रम दिख रहे हैं। अब तक तो श्रेणी क्रम और समांतर क्रम अलग अलग पढ़ा था, अब श्रेणी क्रम समांतर क्रम एक में ही डाल दिया, कैसे सॉल्व करेंगे भाई? कुछ नहीं करना, बिल्कुल सिंपल है। मैडम कैसे सिंपल है? वेरी गुड वेरी गुड, सब सब समझदार हो रहे हो हैं अनु, बहुत बढ़िया, चलो ठीक है, हाँ जी सब समझदार हो रहे हो। देखो मैडम कैसे करेंगे ये वाला क्वेश्चन, मैंने चार टाइप के क्वेश्चन करवाए और कोई नहीं किया है ना अगर, तो देख लेना, चारों टाइप के क्वेश्चन करवा दिए, किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब देखो क्या बोला जा रहा है मैडम, ये तो है आपके समांतर क्रम में, ये है श्रेणी क्रम में, तो पहले समांतर क्रम वाले को सॉल्व कर लेते हैं, सिर्फ इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। इनको जब सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे आपको पता है मैडम, आर तुल्य कैसे निकलता है मैडम, आर तुल्य निकलता है R one R two multiply by R one plus R two. Madam चार चौक सोलह कर देंगे और चार और चार आठ कर देंगे, कर दें चार चौक सोलह और चार चार आठ, आठ दूने सोलह, दो ओम। तो देखो आपके समानांतर क्रम में जो क्या आ गया, समानांतर क्रम में जो प्रतिरोध आ गया वो तो आ गया मैडम दो ओम का। अब अब ये अब ये वायर कैसा बन गया, अब ये वायर मैडम ऐसा बन गया, ये तो पहला प्रतिरोध था दो ओम का मैडम, फिर इसका मिला के ये एक बना दिया हमने, ये are to कर दिया इसको, ये दो ओम हमने निकाल ही लिया, और तीसरा है ही आगे वायर, ये भी दो ओम का। अब कुल मिला के पूरा तार कैसा बन गया, श्रेणी क्रम का बन गया, ठीक है।
अरे कोई बात नहीं मोहित, ऐसे दिल से नहीं लेते हैं बातों को, है ना। चलो देखो अब क्या करना है, दो ओम दो ओम दो ओम, मतलब कि श्रेणी क्रम में आर वन करते हैं प्लस are to करते हैं प्लस आर थ्री करते हैं। अब क्या करना है, दो ओम प्लस दो ओम प्लस दो ओम, मैडम कितना, छह ओम, तो टोटल आंसर कितना आ गया, सिक्स ओम। खत्म, हटाओ, बिल्कुल खत्म। समझ में आया कि नहीं आया, बताओ भाई फटाफट से, बोलो बोलो भाई फटाफट से बोलो। मैडम मेरा राइट है, विनोद जी का राइट है, मदन जी का राइट है, और कौन है, डॉक्टर यशु, यशु जी फिजिक्सिया समझ में आ रही है तुमका, है ठीक है। स्पीड स्लो रखूं, सुरेश कुमार मीणा जी, अब स्पीड स्लो इतनी तेज हो गई, बड़ा आराम आराम से बोल रही हूं मैं तो, आज सपना ने नहीं बोला है। चलो बताओ भाई समझ, अब अब बोलो जिस किसको समझ में नहीं आया। अगर देखो समझ में आ गया तो मैं अगला टॉपिक स्टार्ट करूंगी। यार मैं पक गई अब इसको पढ़ाते पढ़ाते, तुम भी पक गए होंगे अब इसको पढ़ाते पढ़ाते। बताओ भाई छह ओम आ गया क्या? Very good very good very good. Madam ji मैं साइंस थोड़ा पैदल यात्री हूँ, हैं कोई बात नहीं, तुमको हवाई जहाज बना देंगे हम कतई, ठीक है। क्या बना देंगे, हवाई जहाज। सही है स्पीड, दिव्या बता रही भाई, दिव्या और सपना बोलते हैं तो मुझे पता लग जाता है। अभी देखिए भाई तुम बस बता दिया करो मुझे, स्पीड का थोड़ा समझ नहीं आता, पता ही नहीं क्या कैसे एक्सप्रेस बन जाते हैं हम। मुझे नहीं आया, दीपिका शर्मा को नहीं, दीपिका शर्मा को नहीं आया। चलो जी चलो, अभी देखो, अभी देखो फटाफट से। अच्छा दीपिका तुम्हें नहीं आया ना, कोई बात नहीं दीपिका, एक बारी मेरे कहने से क्या करना, एक बारी पुरानी क्लास देखना प्लीज, पुरानी क्लास देखना, फिर इसको देखना, फिर इसी क्लास के आज रात तक मैं इंतजार करूंगी तुम्हारे कमेंट का। कमेंट बॉक्स में लिख देना कि मैडम समझ में आया कि नहीं आया। अगर नहीं आया होगा ना दीपिका को समझ में, दीपिका गारंटी मैं तुमको क्लास पढ़ाऊंगी, वापस पढ़ाऊंगी। पर अगर आ गया हो तो प्लीज एक बार पुरानी क्लास प्लीज देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखो माने को नहीं आयो तो विनोद जी आपको को नहीं आयो तो आपको क्या करना है, एक बार पुरानी क्लास देखो गाइस, पुरानी क्लास में बहुत अच्छे से मैंने इसको समझा रखा है, तुमने अगर नहीं देखी है तो इसलिए हो सकता है कि तुमको नहीं आ रहा हो। पिछली क्लास प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, प्लेलिस्ट अपडेट है। नेक्स्ट देखो सुपर कंडक्टिविटी एक टॉपिक रहता है अपना इसी के अंदर, ठीक है। दीपिका जी अच्छा जान मान के बोला, अच्छा तुम्हारा नाम नहीं लेती हूँ इसलिए, अरे यार दीपिका आ गया समझ में, thank God. ठीक है पिंटू जी आगे बढ़े। अब देखो अब एक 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 टॉपिक रहता है सुपर कंडक्टिविटी, जिसको कहा जाता है अतिचालकता। क्या कहा जाता है, अतिचालकता, चालकता। अब भाई अतिचालकता का कॉन्सेप्ट समझो, बड़ा ही मजेदार है। इस अतिचालकता को समझ गए तो तुम एक दिन ऐसा करोगे, एक दिन तुम्हारे घर का बिजली का बिल खत्म कर दोगे, तुम आएगा ही नहीं बिजली का बिल ही। अतिचालकता पढ़ने भर से तुम्हारे घर में बिजली का बिल आना बंद, है ना। मैं तो इसी खोज में लगी हूं, तुम भी मेरे साथ इसी खोज में लगोगे। मतलब क्या है मैम, कहना क्या चाहती हैं आप, सुनिए।
अति चालकता नाम से ही पता लग रहा है, सुपर कंडक्टिविटी भाई सुपरमैन, मतलब मैन जो था वो स्पेशल नहीं, मतलब सिंपल आदमी नहीं था, इसलिए वो सुपरमैन बन गया। सुपर वुमन मतलब कि वो वुमन जो है वो बाकियों से अलग है, इसलिए वो सुपर वुमन बन गई, है ना। तो इसी तरीके से वो भी एक प्रकार का क्या है, वो जो ये जो आपकी सुपर कंडक्टिविटी है, मतलब ऐसी कंडक्टिविटी जो नॉर्मल नहीं है, अबनॉर्मल है, जो सबसे अलग है, इसलिए उसको क्या कह रहे हैं, अतिचालकता। पहली चीज तो ये ध्यान रखना कि मैडम ये चालक, अतिचालकता किसमें, ये एक गुण है और ये हमेशा चालकों में ही शो होता है, माने कि कंडक्टर है ना, जो हमेशा चालक पदार्थों में शो होता है, ये अतिचालकता। इतना समझ में आ गया, जिसके अंदर से वो इलेक्ट्रॉन गुजार सकते हैं, जिसके अंदर से वो विद्युत धारा को गुजार सकते हैं, वो क्या कहलाएगी, सुपर कंडक्टिविटी। ऐसे चालक जो अपने अंदर कुछ स्पेशल गुण रखते हैं, ठीक है। अब देखो भाई फटाफट से, मैडम इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया, अतिचालकता की बात करें तो चालक पदार्थ में हो गया। तुमसे इतने दिन मैंने जो रामायण पढ़ाई उसी में अगर ये आज मैं चाहती हूँ कि कोई भी ये बोलने का मौका न दे कि सारी रात रोए एक मरा सुबह उठ के भाग गया, तो सब अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। मैं आपसे पूछ रही हूँ कि चालक पदार्थ में यदि ताप बढ़ाया जाए, कल ही पढ़ाया है, चालक पदार्थों में यदि टेम्परेचर बढ़ा दिया जाए तो बताओ प्रतिरोध क्या होगा, बताओ भाई प्रतिरोध क्या होगा, बढ़ेगा घटेगा, पहले बढ़ेगा फिर घटेगा या फिर जीरो रहेगा। अगर चालक पदार्थों में टेम्परेचर बढ़ा दिया, ताप बढ़ा दिया तो प्रतिरोध का मान क्या होगा, बताओ। हाँ जी बता दीजिए। अगर चालक पदार्थों में प्रतिरोध का मान बढ़ा दिया, अरे यार ताप का मान बढ़ा दिया तो प्रतिरोध क्या होगा, मैंने कल ही पढ़ाया है। चश्मे मतलब सब लोग मेरे चश्मे में पीछे पड़ गए हाथ धो के, सपना घड़ी नहीं दूंगी बेटा, है ना, गलत बात, अनुज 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 की तरह नहीं बोलने का, ठीक है। चलो भाई बताओ फटाफट से क्या होगा, जीरो रहेगा। सारी रात रोए एक मरा, सुबह उठ के ले गए तुम उसको। अरे मूर्खो, अब गुस्सा आ रहा है मुझे इतना बुरा। कल ही पढ़ाया था मैंने कि भाई अगर कल टेम्परेचर बढ़ा दिया था तो जो तापमान था वो बढ़ा दिया था तो प्रतिरोध भी मैडम बढ़ जाएगा, विश्रांति काल कम हो जाएगा, पर कम से कम ये जो प्रतिरोध है वो तो मैडम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इतनी सी चीज समझनी थी तुमको कि मैडम प्रतिरोध जो है वो क्या हो जाएगा भाई, बढ़ जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल बढ़ेगा, ठीक है ठीक है ठीक है, बढ़ेगा बढ़ेगा, कल ही पढ़ाया था, ठीक है। अब समझो, फिर तुम्हारे जैसा एक साइंटिस्ट था, बोले यार सब लोग बोल रहे हैं, बोले टेम्परेचर बढ़ाओगे तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा। सोचो, प्रतिरोध का बढ़ना मतलब ऊर्जा का क्षय, ऊर्जा का क्षय। भाई वायर भर भर के गर्म हो जा रहे हैं, भाई तापमान जैसे ही बढ़ा रहे हैं वायर बढ़ रहे हैं, और वायर बढ़ रहे हैं तो मतलब क्या हो गया, प्रतिरोध बढ़ रहा है, प्रतिरोध बढ़ रहा है तो ऊर्जा का क्षय बढ़ रहा है। तुम्हारे घरों में जो बिजली का बिल आता है ना वो किसका आता है मुझे समझाओ, किसका आता है भाई? वोल्टता ज्यादा हो जा रही है भाई, प्रतिरोध ज्यादा, प्रतिरोध ज्यादा हो रहा है तो भाई तुम्हारी चीजें जो है भर भर के गर्म हो जा रही हैं, और जिसके कारण जो है वो जो इतनी ऊर्जा की खपत हो रही है वही जो है बिजली के बिल के रूप में आ रही है। तो एक साइंटिस्ट थे, कौन थे? कैमिलिंग ओस ओन्स नाम के साइंटिस्ट थे। कौन थे? कैमिलिंग ओन्स नाम के साइंटिस्ट थे। मेरी डाउनलोड क्लास ऑटोमेटिक डिलीट हो गई। वाह भाई वाह, हैं मतलब मतलब कैसे, पता नहीं, मुझे नहीं पता भाई, अपन अपना नहीं, अपन नहीं जानते इतनी चीजों में। देखो भाई क्या बोल रहे हैं, अब देखो कुल मिला के जितना ज्यादा ऊर्जा की खपत तुम करोगे उतना ज्यादा जो है क्या आएगा, तुम्हारा बिजली का बिल आएगा। तो वो जो कैमिलिंग ऑन्स 1911 के अंदर 1911 में, भाई सोचो कितना पुराना आदमी होगा और कितना दिमाग लगा के बैठे होंगे, कैमिलिंग ओन्स नाम के साइंटिस्ट थे। सुनना, कैमिलिंग ओन्स नाम के साइंटिस्ट थे। अब उन्होंने बोला कि यार तुम लोग बोल रहे हो कि टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे प्रतिरोध बढ़ता जाएगा, प्रतिरोध बढ़ रहा है मतलब हमारे तो घर में एक तो इतना बिजली का बिल आता है, क्यों आता है भाई? क्योंकि मैंने ऊर्जा की खपत ज्यादा की है। तो कैमिलिंग ओन्स ने सोचा कि यार ऐसा कर लूं कि भाई ऊर्जा की खपत बंद कर दूं। अब आप सोच रहे हो कि मैडम ऊर्जा की खपत कैसे बंद कर सकते हैं? भाई प्रतिरोध खत्म कर दो, बिल्कुल प्रतिरोध जीरो कर दो, तुम्हारी ऊर्जा की खपत कम और ऊर्जा की खपत कम तो भाई इलेक्ट्रॉन तो फ्लो करेंगे पर तुम्हारा बिजली का बिल नहीं आएगा। बोलो भाई बात समझ में आई कि नहीं आई है? हाँ वो वो वाली तो हो गई सुरेश, वो प्राइवेट हो गई ना इसलिए, अब यहाँ पे हूं ना इसलिए, ठीक है, तो डोंट वरी. समझ में आई कि नहीं आई? समझो बात को। हाँ हाँ बिल्कुल अर्पित, वहीं पे ही आ रही हूँ मैं, थोड़ा सा घुमा फिरा के आ रही हूँ पर आ रही हूँ, उसी बात पे आऊंगी, रुको अभी। तो उसने बोला कि भाई मैं ऐसा तार बना दूं, कैमिलिंग ओन सोचते हैं कि मैंने ऐसा तार बना देना है जिसके अंदर ऊर्जा की खपत जीरो कर दूंगी या कर दूंगा, है ये तो कर दूंगा, जिससे क्या होगा भाई प्रतिरोध मैं शून्य कर दूंगा, और प्रतिरोध शून्य कर दूंगा तो मेरी ऊर्जा की खपत नहीं होगी, टक्करें नहीं होंगी, ऊर्जा की खपत नहीं होगी, तो मर्जी मर्जी जितना जो है एसी चलाओ, मर्जी जितना कूलर चलाओ, बिल आएगा ही नहीं, क्योंकि ऊर्जा की खपत ही नहीं कर रहा हूं उसकी नजर में तो मैं। तो उसने बोला कि मैं क्या करूं ऐसा जो कि जो कि क्या कर दे कि बना इस ऊर्जा की खपत को शून्य कर दे, माने कि प्रतिरोध को शून्य कर दे। तो समझ रहे हो कि नहीं आ रहे हो? ठीक है, अब देखो समझो यहाँ पे नहीं हो सकता ऐसा, नहीं नहीं हो सकता ऐसा। अरे होगा, कैसे नहीं होगा, हम करेंगे भाई, कैसे नहीं होगा, हम जो कर देंगे वो करेंगे। आज की क्लास में तुम्हारे बिजली का बिल खत्म करके मानेंगे, ठीक है। चलो भाई अब समझो यहाँ पे किसकी बात कर रही हूँ। तो देखो फिर बोला गया कि ऐसा टेम्परेचर, चालकता चालकता का मतलब क्या है, ऐसा तापमान, ठीक है, ऐसा चालक का तापमान जो जिसमें जो है पदार्थ का प्रतिरोध क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है, वही अतिचालकता है। तो मैं क्या लिख रही हूं, ऐसा तापमान जिसमें पदार्थ का प्रतिरोध शून्य हो जाए, क्या बोल रही हूं, शून्य हो जाए, वह अति चालकता कहला रही है। अरे और अति चालक पदार्थ कौन सा होगा, जिसमें पदार्थ का प्रतिरोध क्या होगा, शून्य होगा। तो भाई साहब उसने जो है कैमिलो कैमिलिंग ओन्स ने, उन्होंने सबसे पहले जो प्रयोग किया वो किया पारे पे। किस पे किया, पारे पे, मर्क्यूरी पे। किस पे किया भाई, सबसे पहले मर्क्यूरी पे। उन्होंने अतिचालकता किस पे निकाली मैडम, मर्क्यूरी पे करेंगी, निकाली, ठीक है। और उन्होंने जब मर्क्यूरी पे निकाली तो भाई मजा आ गया, मजा आ गया। मतलब क्या, देखो ये जो तापमान है ना, ये जो तापमान, इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, इसको हम लोग क्रांतिक ताप भी कहते हैं। इसको हम लोग क्या कह देते हैं, इसको हम क्रांतिक ताप भी कह देते हैं। तो उन्होंने सोचा कि मैं क्रांतिक ताप तक ले जाऊंगा, किसको, उस धातु को जिसके अंदर, क्योंकि सारी धातुएं कैसी होती है, चालक ही तो होती हैं। बोले मैं क्रांतिक ताप तक ले जाऊंगा जिसमें प्रतिरोध शून्य कर दूंगा, और फिर उसके बाद में मैं बोलूंगा कि बोले अभी ये अतिचालक पदार्थ बन गया और अब जो है तुम भर भर के इससे वायर बना लो और फिर जो है भर भर के उसमें जो है इलेक्ट्रिसिटी लाओ और बिजली के बिल खत्म करो, ठीक है, ठीक है। इतना समझ में आया कि नहीं आया? अब देखो क्या हुआ, ठीक है, अब देखो यहाँ, अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो मर्क्यूरी है, मर्क्यूरी के अंदर उन्होंने प्रयोग करना शुरू किया, भाई पहुंच गए, पहुंच गए, बना लिया अतिचालक पदार्थ। कौन सा बना लिया भाई, उन्होंने जो अतिचालक पदार्थ बनाया, उन्होंने दिमाग लगाया, उन्होंने बताया क्या किया, माइनस टू सिक्सटी एट, सुनो भाई क्या बोल रहे हैं, minus two sixty eight point eight degree Celsius तापमान पर उन्होंने देखा कि उस पदार्थ का जो प्रतिरोध है, उस पदार्थ का, उस चालक का जो प्रतिरोध है वो क्या हो गया भाई, शून्य हो गया। किसका हो गया, शून्य। पर तुमको पता है मर्क्यूरी क्या है, लिक्विड है। अब बोले कि बोले मैं मर्क्यूरी तक तो पहुंच गया कि अगर मैं मर्क्यूरी का temperature minus two sixty eight point eight degree Celsius रखूंगा, तापमान रखूंगा, तब तो भैया बिल्कुल प्रतिरोध शून्य हो गया, कोई ऊर्जा की हानि नहीं है, बिजली का बिल शून्य है। पर ये बताओ भैया ऑन्स जी कि मर्क्यूरी का कोई बनता है क्या वायर? तो अब पूछा जाता है, अब पूछा जाता है कि मैडम, ठीक है, जयपुर से हो रही है के आर झाकर जी, ठीक है, चलो देखो भाई फटाफट से, चलो देखो फटाफट से। तो ये बात हुई यहाँ पे कि मैडम हमने बना तो लिया, ओन्स जी जो है सबसे पहले मर्क्यूरी पे कर रहे थे, और वो कौन सा तापमान होगा, तो क्रांतिक ताप कितना है भैया, माइनस टू सिक्सटी एट। कितना हो गया भाई, अगर माइनस टू सिक्सटी एट पे रखोगे ना, माइनस किस पे रखोगे भाई, टू सिक्सटी एट पे रखोगे ना, तब तो तुम लोग क्या कर सकते हो, तब तो तुम लोग ये बना सकते हो। अब प्रश्न उठता है कि मैडम फिर अब तो अब वर्तमान में कहां तक पहुंच गए हम, हमें इतना पहुंचना है माइनस टू सिक्सटी एट। तुम सोचो फिर माइनस टू सिक्सटी एट में तो तुम ही जिंदा रह लो या तुम्हारा वो चालक पदार्थ ही जिंदा रह ले। तो मैडम वर्तमान में कहाँ तक पहुंच गए हम? वर्तमान में हम लोग और भी बढ़िया जगह पहुंच गए। हम लोग कितना पहुंच गए? Minus one twenty three degree Celsius तक तो पहुंच गए। वर्तमान में हमने ऐसा तापमान, ऐसा चालक पदार्थ बना लिया जो minus one twenty three degree Celsius तापमान पर तो क्या है, जिसका प्रतिरोध जो है वो शून्य हो गया है। और उम्मीद कर रहे हैं बहुत जल्दी कहां तक पहुंच जाएंगे। हम लोग ये चाहते हैं कि हम लोग ऐसा बना लें, हम लोग ऐसा पदार्थ बना लें जो कि 25 डिग्री सेल्सियस ताप पर, जो कि कमरे का नॉर्मल टेम्परेचर ले रहे हैं हम, 25 डिग्री सेल्सियस ताप पर जो है रेजिस्टेंस कितना कर दे, जीरो कर दे। तो अतिचालकता का मतलब ये है कि ऐसा पदार्थ जिसमें प्रतिरोध कितना हो, शून्य, और वह ताप जिसमें प्रतिरोध शून्य हो जाए उस ताप को आपने क्रांतिक ताप बोल दिया है। मतलब हम ये चाहते हैं कि हमारा चालकत्व, हमारा चालक पदार्थ जो है वो क्रांतिक ताप पर पहुंच जाए, है ना। हाँ बिल्कुल यही तो बात है, इतने कम टेम्परेचर में कैसे मेंटेन करेंगे, इसलिए हम लोग आजकल बिजली का बिल चुका रहे हैं। जिस दिन हम लोग यहाँ पहुंच गए, देखो कहां से यहाँ पे पहुंचे, यहाँ तो पहुंच गए हम लोग, कहां पहुंच गए, यहाँ तो पहुंच गए, ठीक है। उन्होंने निकाला, उन्होंने मर्क्यूरी के लिए किया भी, minus two sixty eight degree Celsius पे पहुंचे, पर हम लोग अभी वर्तमान में यहाँ तक पहुंच गए, इतने तो उठ गए। अब हम ये चाह रहे हैं कि भाई 25 डिग्री सेल्सियस तक हम लोगों को मिल जाए तो भैया हम लोग जो है बाजी जीत जाएंगे, तब हम लोग भर भर के बिजली का उपयोग करेंगे। गवर्नमेंट भी यही चाहती है, ठीक है। बट हम करेंगे कैसे, ये हमारा देखो, अब वही तो बोल रही थी मैं कि अब खोज जारी कर दो, तुम्हारी मर्जी कैसे करो, जा क्या करना है, कौन सा लेना है, कौन सा वायर लेना है, क्या करना है, ये सब तुम, तुम सब साइंटिस्ट बन गए हो अब। बोलो भाई समझ में आया? रूम टेम्परेचर 27 पर हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। 5000 आया ना, बस ये तो बात है। ये सिस्टम करे कैसे, तो ये बड़े बड़े साइंटिस्ट करेंगे भाई, अपन छोटे मोटे लोग हैं, अपन नहीं कर सकते, ठीक है। तो ध्यान रखना, अब इंतजार करो उस क्षण का, उस पल का, जब 25 डिग्री सेल्सियस पे हम लोग हमारे वायरिंग, हमारे उस पदार्थ को क्या लिया है, उस पर प्रतिरोध अगर हम शून्य कर देंगे तो वही जो है हम अतिचालकत्व अगर पदार्थ बना लेंगे। तो मुझे एक चीज बताओ, क्या, क्या आ, हम बोल सकते हैं कि अर्धचालक होंगे या अचालक होंगे, कुचालक होंगे, क्या वो, वो क्या है, क्या वो भी बन सकते हैं क्या अतिचालक पदार्थ? नहीं बन सकते। क्यों नहीं बन सकते? क्योंकि मैडम उनमें अगर आप तापमान ज्यादा करते हो तो प्रतिरोध कम हो जाता है। अर्धचालक, सुन लो भाई बात सुन लो, अर्धचालक की बात कर रहे हैं, और यदि बात करती हूँ अर्धचालक की या कुचालक की, तो उसमें अगर आप टेम्परेचर बढ़ा दोगे, उसमें अगर तुम टेम्परेचर बढ़ाते हो तब तो प्रतिरोध कम होता है, जबकि यहाँ की बात करूं तो भैया टेम्परेचर बढ़ाओगे तो प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसलिए अतिचालकत्व सिर्फ चालकता, सिर्फ चालक पदार्थ ही शो करते हैं। सुपर कंडक्टिविटी सिर्फ कंडक्टर ही शो करेंगे, नॉन कंडक्टर नहीं करेंगे, अर्धचालक नहीं करेंगे। बोलो भाई समझ में आ गया कि नहीं आ गया? मोहित को एक प्रेरणा मिल गई है, मैडम ऐसा कर सकते हैं, ठीक है।
कैसे लोगे चंदन? इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कैसे कराओगे? हवा में कराओगे? इलेक्ट्रॉन को प्रवाह करने के लिए किसकी जरूरत होती है? इलेक्ट्रॉन को प्रवाह करने के लिए विद्युत धारा की जरूरत होती है। मैडम एल्यूमिनियम भी सुपर कंडक्टिविटी शो करता है क्या? देखो एल्यूमिनियम धातु है और एल्यूमिनियम करेगी, एल्यूमिनियम करेगी, ठीक है। 25 अप्रैल बात करेंगे हम, हाँ बिल्कुल करेंगे, ठीक है। तो चालकता, अब आप सोच रहे होंगे मैडम चालकत्व में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं क्वेश्चन बता देती हूँ तुमको कि क्या क्या पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा कि चालक पदार्थ में अगर तापमान बढ़ाओगे तो प्रतिरोध का मान क्या होगा। आपसे क्रांतिक ताप के बारे में पूछ लिया जाता है कि क्रांतिक ताप क्या है, कि वो ताप जिस पर जो रेजिस्टेंस है, जो प्रतिरोध है, वो शून्य हो जाए। तीसरी चीज आपसे पूछी जाती है कैमिलिंग ओन्स के बारे में, तो अतिचालकता के बारे में कैमिलिंग ओन्स ने बताया था। फिर पूछी जाती है कि कैमिलिंग ओन्स ने किसमें बताया था, एच जी मरकरी में बताया था। और पांचवा ये टेम्परेचर थोड़ा सा ध्यान रख लेना, जिसपे प्रतिरोध कितना हो गया था ये। और अतिचालकता की डेफिनेशन देखिए पूछ लेंगे, या फिर पूछेंगे अतिचालकता में प्रतिरोध का मान बताइए, तो कितना, शून्य। बोलो भाई आया कि नहीं आया? सुंदरता कहीं रहेगी, एग्जाम दे लो, पढ़ाई कर लो, पास हो जाओ, बात इतनी सी है, हैं? मैं क्या करूं, आगे चलो, आगे बात करते हैं। इतने देर तो हम लोग पढ़ रहे थे विद्युत धारा, विद्युत धारा, अब बल्ब पढ़ेंगे। मैं बोल रही थी लट्टू बनाएंगे, लट्टू, तो लट्टू आज बना लेते हैं, बना ले लट्टू। तो देखो हम लोग अब पढ़ रहे हैं नया टॉपिक जिसमें आता है विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव। विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव। मैडम उष्मीय प्रभाव पढ़ा तो था एक बारी, स्टार्टिंग में ही पढ़ लिया था, पढ़ा था, पर अब हम उसके लिए तीन चीजें देखते हैं। आपको पहले हम लोग उष्मीय प्रभाव के बारे में पढ़ेंगे, रासायनिक प्रभाव के बारे में पढ़ेंगे, चुंबकीय प्रभाव के बारे में पढ़ेंगे। अगर उष्मीय प्रभाव के बारे में पढ़ते हैं तो मतलब क्या हो गया कि अगर, अगर कोई चालक, अगर कोई चालक, अगर कोई कंडक्टर जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी जो है प्रवाहित हो रही है, उस ऊर्जा प्रवाहित हो रही है, मतलब कि विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, और यदि वो उष्मा उत्पन्न करता है, यदि वो उष्मा हीट एनर्जी, हीट जो है वो क्या कर रहा है, एक्सक्रीट कर रहा है, हीट जो है उत्सर्जित कर रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसका उष्मीय प्रभाव बोलते हैं। तो किसी चालक में उष्मा का उत्पन्न होना उष्मीय प्रभाव कहलाता है। क्या कहलाता है? किसी चालक में उष्मा का उत्पन्न होना। उष्मा कौन है? जया सुषमा उष्मा नहीं है, वो उषा है, ठीक है। तो ये उष्मा की बात कर रहे हैं, हीट की बात कर रहे हैं। तो उष्मा का उत्पन्न होना मैडम क्या होना, उत्पन्न होना क्या कहलाता है मैडम, क्या कहलाता है? विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव कहलाता है, ठीक है। मैडम इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ते हैं यही तो मैं तुम्हें समझाऊंगी। इसके अंदर हम पढ़ेंगे लट्टू। क्या पढ़ेंगे मैडम? लट्टू पढ़ेंगे, ठीक है, इत्तू नहीं बोल रही हूं मैं, ठीक है यशु। देखो फिर क्या बात करूं, इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं मैडम, विद्युत बल्ब के बारे में पढ़ते हैं। ये जो बोल रहे हो ना लट्टू बनाएंगे, ये पढ़ाएंगे अभी, विद्युत बल्ब के बारे में पढ़ते हैं। दूसरा मैम हम लोग किसके बारे में पढ़ते हैं, फ्यूज तार के ऊपर क्वेश्चन आते हैं। किसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं? फ्यूज तार के ऊपर क्वेश्चन आते हैं। और मैडम तीसरा विद्युत हीटर, हीटर के बारे में भी क्वेश्चन देखे होंगे, सुने होंगे, तो विद्युत हीटर के बारे में भी पढ़ेंगे। परंतु सबसे पहले हम किसके बारे में बात करेंगे, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे विद्युत बल्ब के बारे में। बोलो कर ले क्या बात, बोलो भाई फटाफट से कि मैडम कर लें बात लट्टू के बारे में, बल्ब के बारे में कर लें, पर आपको अगर उसमें प्रभाव पढ़ना है तो एक छोटा सा फॉर्मूला मेरे साथ याद रखो, तब तो आप आगे बात करें, और नहीं याद रखो तो ठीक है। उष्मीय प्रभाव की बात करें तो उसके लिए H equals to I R T, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है madam? H equals to I R I I square है यार, है ना। आई स्क्वायर आर टी मतलब कि उष्मा जो है विद्युत धारा के समानुपाती है, उष्मा जो है मैडम प्रतिरोध के समानुपाती है, और उष्मा मैडम टेम्परेचर के समानुपाती है, और ये तीनों आपस में समानुपाती है। ताप बढ़ाओगे प्रतिरोध बढ़ेगा, टक्कर विद्युत धारा बढ़ेगी। बोलो भाई बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी? सुनो सुनो सुनो, शिवम की बात कर रहे हैं, शिवम सुनो भाई, शिवम मैं यहाँ पे किसकी बात कर रही हूँ? हीट की बात कर रही हूँ कि आपकी इलेक्ट्रिसिटी का, आपके करंट का हीट पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, उसके लिए आप लोगों को बल्ब के बारे में पढ़ना पड़ेगा, फ्यूज वायर के बारे में पढ़ना पड़ेगा और इलेक्ट्रिक हीटर के बारे में पढ़ना पड़ेगा। इन तीनों चीजों के ऊपर हमारे पास क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसके लिए आपको एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, H equals to I square R T। मतलब कि यदि आपकी जो हीट है वो क्या है, वो आपके जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आई के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आर के, रेजिस्टेंस के, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है टेम्परेचर के। समझ में आया कि नहीं आया? याद कर लेना, याद, ठीक है। चलो हाँ जी हाँ जी, थर्मल इफेक्ट ही पढ़ा रहे हैं। अब देखो भाई नेक्स्ट मैम, सबसे पहले मैं बात कर रही हूँ विद्युत बल्ब की, इलेक्ट्रिक बल्ब की मैं बात कर रही हूँ। सबसे पहले किसकी बात कर लेते हैं मैडम? विद्युत बल्ब की। कर ले क्या बात, बोलो भाई विद्युत बल्ब की। क्या वक्त है क्या अपने पास में इतना है? तो नहीं, पर ठीक है फिर भी सह लेंगे, पढ़ लेंगे हम लोग, है ना। पर हम पढ़ेंगे भाई, पढ़ेंगे हम तो पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं किसकी बात कर रही हूँ, हम किसकी बात कर रहे हैं? हीटिंग इफेक्ट की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? हीटिंग इफेक्ट की। तो बल्ब बना लिया जाए एक, बोलो भाई लट्टू बना ले एक, एक बनाए, दो बनाए, तीन बनाए, बहुत सारे बनाए, कितने लट्टू बनाए? देखो ये आपका तो है जो है लट्टू का वो स्टैंड है, वो पार्ट है जहाँ पे आपको पता है दो टर्मिनल ऐसे लगे होते हैं जिसको आप इन करते हो और आगे इस तरीके से जो है आप आगे वायरिंग में पहुंचाते हो। ऐसा ही होता है, सबसे बेसिक पार्ट तो ये होता है। फिर इसके बाद में मैम यहाँ से, यहाँ से मैम एक हमने देखा है कि यहाँ से एक फिलामेंट निकलता है। यहाँ से क्या निकलता है भाई? यहाँ से जो है एक फिलामेंट निकलता है मैम कुछ इस प्रकार का, ठीक है। ये फिलामेंट की कहानी पढ़ेंगे। और इसके ऊपर जो है, इसके ऊपर इस तरीके से, इस तरीके से इसके ऊपर एक जो है कोडिंग हो जाती है। भाई बना दिया लट्टू, तुम भी बना लो लट्टू, हमने तो बना दिया है लट्टू, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या बना दिया है भाई, लट्टू बना दिया है। अब देखो मैम इस फिलामेंट के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, मैडम इसके अंदर इस खाली जगह में क्या भरी हुई है? बच्चे खाली जगह में भरी हुई है गैस, उस गैस के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। इस फिलामेंट के बारे में पूछा जाता है, मैडम ये फिलामेंट किसका बना हुआ है, इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। फिलामेंट के प्रतिरोध के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। और गैस जो है वो कैसे भरी होती है, कौन सी गैस भरी होती है, तो आपको ध्यान रखना है कि ये गैस जो है वो कौन कैसी भरी होती है मैडम, निम्न दाब पर भरी होती है। लिखना है गैस जो है वो कैसी भरी होती है, निम्न दाब पर गैस भरी होती है।
क्या भरी होती है? गैस भरी होती है। अरे बताओ भाई कौन सी गैस भरी होती है, क्यों भरी होती है, कैसे भरी होती है, बताओ भाई फटाफट से। कोई बोल रहे हैं नाइट्रोजन, नहीं बच्चे नाइट्रोजन तुम्हारे चिप्स में ही होगी। ऑर्गन बोल रहे हैं, ऑर्गन बोल रहे हैं, हाँ, पर मैं तो बल्ब की बात कर रही हूं यहाँ पे। मैं किसकी बात कर रही हूँ भाई? बल्ब की बात करें। पर इसके ऊपर पहले यहाँ सुनो मैडम, निम्न दाब पर गैस भरी होती है, हमको कैसे पता लगेगा, हमको कैसे पता लगा, ये बात किसने बोली? याद करो केमिस्ट्री, मैंने बोला था कि साइंस एक ऐसी चीज है। मैडम मैसेज तो देखो तब तो आप देख रही हूँ ना बच्चे, तुम बोल रहे हो कि अलग अलग ते पे अलग अलग गैसें मैंने पढ़ लिया, ठीक है। अब देखो सुनो मेरी बात, ये तो पूछा ही नहीं अभी तक, तो यहाँ पे ही पहुंच रहे हैं कि मैडम निम्न दाब पर गैस भरी होती है। तो ये प्रश्न कहाँ से आया, किसने बताया कि निम्न दाब पर जो है वो गैस भरी होती है मैडम? तो याद करो भाई, मैं केमिस्ट्री वाली बात, सर जे जे थॉमसन कौन थे भाई? सर जे जे थॉमसन के बारे में याद है? J J Thomson, sir J J Thomson ने क्या किया था बताओ? जे जे थॉमसन ने क्या बताया था? फटाफट से बता दो, जे जे थॉमसन ने क्या बताया था? मैडम इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, बताओ की थी या नहीं की थी? जे जे थॉमसन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। मैडम कौन सी नलिका में की थी? मैडम कैथोड नलिका में की थी, कैथोड नलिका में। और कैथोड नलिका से उन्होंने बताया, उन्होंने ही ये किया था कि भैया उच्च दाब पे कर लो। उसने उच्च दाब पे भर के देख ली गैस को, कोई रिजल्ट नहीं मिला। उसने नॉर्मल टेम्परेचर पे करके देख ली गैस को, कोई रिजल्ट नहीं मिला। तो फिर उन्होंने बाद में क्या किया, तो उन्होंने जब सर्च किया तो पता लगा भैया निम्न दाब पे करोगे तभी कोई, कोई आपको क्या मिलेगा, तभी आपको जो है एनर्जी जो है आ, कोई रिजल्ट मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो ये प्रथा शुरू किसने कर दी थी? जे जे थॉमसन ने कर दी थी। कैथोड किरण नलिका जो कि एक एक तरीके से ट्यूबलाइट ही थी, क्या थी? ट्यूबलाइट की तरह ही व्यवहार प्रदर्शित कर रही थी, तो ट्यूबलाइट जैसी थी, उसके अंदर उन्होंने निम्न दाब पर गैस भरी थी। तब से ही ये बल्ब जब बनाया इन्होंने तो बोला यार थॉमसन बोल रहा था कि बोले निम्न दाब पे भरोगे तो ही रिजल्ट आएगा। तो गैस कैसी भरी जाती है मैडम? निम्न दाब पे भरी जाती है। कैसे भरी जाती है? निम्न दाब पे भरी जाती है। पहला क्वेश्चन तो बच्चे यहीं से ही पूछ लिया जाता है कि बता भाई गैस कौन से दाब पे भरी जाएगी? भाई निम्न दाब पे भरी जाएगी। फिर बात करते हैं मैडम गैस है कौन कौन सी, कोई है क्या कोई गैस ऐसी? तो भाई बिल्कुल गैस है। और गैस कौन सी है? गैस ऑर्गन भी है और गैस नियॉन भी है। ध्यान रखना दोनों गैसें हैं, ऑर्गन भी होती है और नियॉन भी होती है। अब प्रश्न तुम्हारे माइंड में क्या उठ रहा है मेरे को पता है, तुम बोलना चाह रहे हो मैडम फिर एग्जाम में कौन सी करेंगे, ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, बताएंगे अभी, तसल्ली रखो मनीराम जी, वो भी बताएंगे, ठीक है। वुल्फर्म होता है टंगस्टन का नाम, क्या होता है? वुल्फर्म, इसलिए इसे डब्ल्यू से बताया जाता है, बता रही हूं, तसल्ली रखो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं मैडम, ऑर्गन भी होती है और नियॉन भी होती है, पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो मैडम क्या करेंगे, अगर ऑर्गन दिया हो तो ऑर्गन को ही टिक करना और ऑर्गन नहीं दिया हो तो नियॉन को टिक करना, ठीक है। तो ऑर्गन और नियॉन दोनों भरी जाती है। अब प्रश्न उठता है कि मैडम ये अक्रिय गैसें क्यों भर रहे हैं, हमारी मर्जी जो चाहे गैसें क्यों नहीं भरी है, ये भी बात सही है। तो सोचो तुम, सोचो अगर इसमें ऑक्सीजन भर देती मैं, सोचो इसके अंदर अगर मैंने ऑक्सीजन भर देना था तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन तो मैडम मूव कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन पता है कितने टेम्परेचर पे करते हैं, 2300 डिग्री टेम्परेचर पे। मतलब यहाँ पे जो टेम्परेचर हो जाता है ना अंदर मैडम 2300 डिग्री तापमान हो जाता है। कितना तापमान हो जाता है, 2300 डिग्री। तो भैया 2300 डिग्री टेम्परेचर, सोचो इलेक्ट्रॉन में कितनी एनर्जी होगी, वो इतने एनर्जी हो जाते हैं। तो अगर कोई रिएक्शन, ऐसी गैस हमें भरनी थी, ऐसा माध्यम हमें इलेक्ट्रॉनों को देना था जो कि अक्रिय हो, नहीं तो ये खुद तो पहले ही आग लगे, आग बबूला होके बैठे हैं और उसके पास में कोई ऐसी गैस भर देते जो कि खुद भी रिएक्शन कर रही होती, जैसे कि मैं भर देती ऑक्सीजन, भैया बल्ब फूट जाता तुम्हारा, बल्ब बिल्कुल क्या हो जाता, फूट जाता। क्यों? क्योंकि समझो भाई इलेक्ट्रॉन जो फ्लो कर रहे हैं वो भी भाई पूरे भरे पड़े, पूरे भरे पड़े, और अगर जो गैस थी आसपास में अगर वो भी ऐसे ही हो रही होती तो क्या होता भाई, ऐसे दिक्कत आ जाती। आती कि नहीं आती, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो इस कारण से ऐसे हुआ, बल्ब में आग लग जाएगी। इसलिए बोले कि बोले भैया इलेक्ट्रॉन हम हम ही थोड़ा भाग लेते हैं, जो भरेंगे वो तो शांत बैठी रहेगी ताकि वो अक्रिय माध्यम बना पाए, उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा है कोई किधर लड़ाई कर रहा है किधर ही कर रहा है, कोई नहीं फर्क पड़ता। इसलिए आपने ऑर्गन और नियॉन गैस भरी। अब मैडम बात करते हैं फिलामेंट की। फिलामेंट जो है वो टंगस्टन क्यों रखा जाता है इसके बारे में समझो। फिलामेंट तुम सब समझदार हो, तुम्हें पता है टंगस्टन रखा जाता है। टंगस्टन जो है वो क्या है, एक प्रकार का कठोर धातु है। पहली चीज तो इसलिए रखा जाता है क्योंकि मैडम ये कठोर धातु है। टंगस्टन को W से इंडिकेट किया जाता है। क्या किया जाता है, टंगस्टन को W से इंडिकेट किया जाता है, जिसको जो है क्या बोला जाता है, जिसको वुल्फर्म बोला जाता है। क्या बोला जाता है, वुल्फर्म बोला जाता है। क्या बोला जाता है, वुल्फर्म। और वुल्फर्म के कारण इसको क्या कहा जा रहा है भैया, W कहा जा रहा है। क्या कहा जा रहा है, W कहा जा रहा है। ठीक है, अब ये कठोर है तो मैडम ये मेल्ट नहीं होता है। ये क्या कर रहा है, पहली चीज तो ये परिपथ को पूरा कर रहा है, पहली चीज तो ये परिपथ को पूरा कर रहा है। दूसरा जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो इधर से ही निकल रहे हैं। तो मैडम इसका नॉर्मल टेम्परेचर जो है, ये अगर अपने आप में इलेक्ट्रॉन दे पा रहा है तो ये कितना दे पा रहा है, इसका स्टार्टिंग जो टाइमिंग है, या फिर मैं कहूंगी कि स्टार्टिंग जो टेम्परेचर है वो कितने टेम्परेचर पे दे पाता है, तो अभी अभी तो बताया 2300 पे दे पाता है। अब तुम्हारे माइंड में क्वेश्चन नहीं आ रहा क्या, सुनो देखो क्या क्वेश्चन आना चाहिए था तुम्हारे माइंड में क्वेश्चन आना चाहिए था कि मैडम कोई तो टेम्परेचर होगा। चलो चलो छोड़ो, बताओ भाई फटाफट से एक चीज और सुन लो भाई, एक चीज और मैं बता रही हूँ तुमको यहाँ पे, समझो। हाँ वेरी हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, बहुत बढ़िया। क्या हो गया राहुल, कोई दिक्कत आ रही है क्या, बताओ भाई फटाफट से। राहुल बिश्नोई, चलो अब समझो यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे बात कर रही हूँ अगर इसकी बल्ब की, तो बल्ब में इसका तो बात कर ली भाई, फिलामेंट जो है वो कौन सा है भाई मैडम, टंगस्टन है। चलो ये बात तो समझ में आ गई, राकेश को आ रहा है समझ में, ओके किशन जी बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच. पर यहाँ पे प्रश्न ये उठता है कि मैडम फिर हमारा वायर जो है, हमारा फ्यूज जो ये कहें अगर कि कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा जो बल्ब है वो फ्यूज हो जाता है, मैडम बल्ब फ्यूज क्यों होता है भैया, क्या होता है सुनो, होता क्या है कि जो है ये वायर टूटता, आप देखते हो जब बल्ब फ्यूज होता है तो इसको जो है क्या बजा के बजा के सुनते हैं हम लोग, क्या करते हैं मैडम, बजा के सुनते हैं, और बजा के सुनते तो पता लगता है कि यार कुछ ना कुछ तो टूटा ही है।
ठीक है, तो देखो मैडम वो कैसे टूटता है इसको समझो भाई, वो कैसे टूटता है, जब इस इस जो टंगस्टन है, ये जो टंगस्टन जो वायर जो फिलामेंट बना रखा है, जब इसका टेम्परेचर कहाँ पहुंच जाए, 3400 डिग्री पहुंच जाए, कितना पहुंच जाए, 3400 डिग्री से ये मान लो तुम लोग 3450 डिग्री तक पहुंच जाता है ना, तो ये टूट जाता है, तो ये ब्रेक हो जाता है बीच में से। और उसी कंडीशन में जो है, बताओ भाई फटाफट से, तो ये चीज अगर मैं बात करूं तो 3400 से क्या हो जाता है भाई, 3400 से कितना हो जाता है आपका, 3450 डिग्री तक हो जाए, ठीक है। क्या टेम्परेचर का क्या नहीं समझ में आया तुमको, क्या दिक्कत आ रही है टेम्परेचर में, बताओ भाई। भाई बोल रहे हैं कि जब जो है ये नॉर्मल टेम्परेचर इसका इतना, जब जब इलेक्ट्रिक जब इलेक्ट्रिसिटी इतनी इतने इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं तो तापमान तो बढ़ेगा ही भाई, प्रतिरोध बढ़ गया, इलेक्ट्रिसिटी बढ़ रही है, आवेश बढ़ रहे हैं, टक्कर बढ़ रही है, तो कुल मिला के बात क्या है भैया, बात करें तो टेम्परेचर तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। चलो तो ये बात है। और यहाँ पे बात करें तो फिलामेंट जो है, अगर यहाँ पे बोल रहे हैं इसकी मैक्सिमम लिमिट कितनी है, अगर 3400 डिग्री से 3450 डिग्री तक टेम्परेचर चला जाता है तो जो है वो क्या होता है भाई, 3400 से 3450 डिग्री तक चला जाता है तब तो ये टूटता नहीं, और इससे ऊपर चला गया तो ये टूट जाएगा, इसका परिपथ ये यहीं पे ही खत्म कर देगा, ठीक है। चलो किस मेटल का होता है सतीश, यही तो बता रही हूँ, फिलामेंट किस मेटल का है बच्चे, फिलामेंट है आपके इसका टंगस्टन का। अच्छा एक और क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया है एक बारी, मैं बता देती हूँ। क्वेश्चन ये पूछा गया है कि बल्ब की औसत आयु कितनी होती है, बताओ बल्ब की औसत आयु कितनी होती है, बताओ बताओ फटाफट से कि मैम बल्ब की औसत आयु कितनी होती है। गणेश सर की क्लास जो है बच्चे ये अभी है चार बजे, पाँच चार बजे, चार बजे है क्लास गणेश सर की, ठीक है। तो बल्ब की औसत आयु कितनी होगी, the one and only Tripti Tripathi ji, बता दिए हैं हम आपको, ठीक है। औसत आयु पूछे हैं तुमसे, दस दिन, उन्नीस दिन, अच्छा इतना ही चलता है कि तुम्हारा बल्ब? आठ सौ साठ, दीपिका बोल रही है एक साल। भाई तुम्हारे सालों पे निर्भर नहीं करता ये, तुम्हारे यूज में लिए गए घंटों पे निर्भर करेगा, है ना, सालों में नहीं करता है बच्चे, सालों में नहीं करता है, ठीक है। दस दिन चलता है, नहीं राकेश जी, ठीक है, वेरी गुड मोहित, आसपास पहुंच गए हो बच्चे, हजार घंटे, थाउजेंड आवर्स, ठीक है। तो ये इसकी औसत आयु होती है, ध्यान रख लेना, बल्ब की लगभग औसत आयु कितनी होती है भाई, हजार घंटे, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये कहानी है बच्चे। अब अपनी नेक्स्ट क्लास चार बजे है, तो जिन लोगों को भी, जिन लोगों ने भी अपनी क्लास देखी है, बहुत बढ़िया, छह महीना महीनों के हिसाब से नहीं होता है, कितना चला रहे हो तुम, अगर हजार घंटे तक चला रहे हो तब तक चलेगा, उसके बाद में वो जो है उस, क्योंकि देखो बच्चे हो क्या रहा है, ये जो है बहुत ज्यादा कठोर धातु है, जितना ज्यादा टेम्परेचर को ये सहन कर सकती है, जैसे ही टेम्परेचर आएगा तो ये प्रकाशमान होगी, धातु तो चमकती है ना, प्रकाशमान होगी और उसमें गैस भरी हुई है वो भी प्रकाशित होगी। तो प्रकाशित करने के लिए कुल मिला के क्या काम आ रहा है, प्रकाशित करने के लिए आपका टंगस्टन काम आ रहा है, क्योंकि ये कठोर धातु है, मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा है, है ना, बहुत ज्यादा टाइम लगेगा तब जाके जो है क्या करेगी ये, ये जो है पिघलेगी। और, और प्रतिरोध भी क्या है, बहुत ज्यादा है, प्रतिरोध भी ज्यादा, मेल्टिंग पॉइंट भी ज्यादा है इसके अंदर, ध्यान रख लेना। मेल्टिंग पॉइंट भी इसका क्या होता है, ज्यादा होता है, रेजिस्टेंस भी इसका क्या होता है, ज्यादा होता है। कभी कभी देखा है बल्ब फ्यूज तो नहीं होता पर पुराना हो जाता है तो वो अंदर से, बाहर से तो साफ होता है, अंदर, अंदर से धुंधला हो जाता है, होता है ना ऐसा, ठीक है। तो वो क्यों होता है, वो ट्रांसपेरेंसी उसकी कम क्यों हो जाती है, क्योंकि यहाँ से निकल के इलेक्ट्रॉन यहाँ पे चिपक जाते हैं, ठीक है, इसलिए वो आपका जो बल्ब है वो अंदर से क्या हो जाता है, धुंधला हो जाता है। ये टंगस्टन के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो वहां पे चिपक जाते हैं, ठीक है, समझ में आ गया।